नमस्ते मेरे प्यारे बच्चों, मैं सीमा सिंह Anand tutorial में आपका स्वागत करती हूँ। बच्चों, आज की पाठशाला में हम कक्षा सातवीं विषय हिंदी हिंदी विषय में बच्चों आज हमारा पाठ बारह स्कूल चलो। आज हमारा पाठ का नाम क्या है? बारह स्कूल चलो। इस पाठ के लेखक हैं देवेंद्र कुमार जी। जन्म 19 अगस्त 1940, दिल्ली। रचनाएं एक छोटी बांसुरी, खिलौने, पेड़ नहीं काट रहे हैं आदि। परिचय 27 वर्ष नंदन पत्रिका से जुड़े रहे। हिंदी अकादमी तथा बाल साहित्य कार्य के राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित बाल उपन्यासकार, अनुवादक एवं कहानीकार रहे हैं। प्रस्तुत कहानी में लेखक ने शिक्षा के महत्व को प्रतिपादित करते हुए बताया है कि शिक्षा किसी भी उम्र में प्राप्त की जा सकती है। बच्चों, जो इस पाठ के लेखक है देवेंद्र कुमार जी, उन्होंने इस पाठ के माध्यम से ये बताना चाहते हैं कि पढ़ने की कोई उम्र नहीं होती है। हम जब से जागे तब से सवेरा है। इस कहानी में भरतू नामक एक पात्र है जिसके माध्यम से लेखक ये बात को हमें समझाने की कोशिश कर रहे हैं। तो चलो बच्चों, हम अपनी पाठशाला शुरू करते हैं। आखिरी बच्चा भी रिक्शा से उतरकर चला गया। भरतू की ड्यूटी खत्म हो गई थी, लेकिन अभी पूरी तरह नहीं। साइकिल रिक्शा की सीट से उतरकर उसने पीछे झांका तो अंदर एक किताब पड़ी दिखाई दी। बच्चों, ये जो भरतू नाम का है ना, ये रिक्शा चलाता है। ये भरतू क्या करता है? रिक्शा चलाता है और रिक्शे में सभी बच्चों को स्कूल ले जाता है और फिर घर ले आता है। एक दिन क्या होता है, जब वो रिक्शे से उतरता है तो वो देखता है कि पीछे सीट पर कोई एक बच्चा अपनी किताब भूलकर चला गया है। भरतू को एक किताब दिखाई पड़ती है। अंदर का मतलब रिक्शा के पीछे एक केबिन जुड़ा है, उसमें छोटे बच्चे बैठते हैं। तो ये जो किताब छूट गई थी वो किसकी थी? वो छोटे बच्चों की थी जो रिक्शा के पीछे केबिन में बैठते हैं। ठीक है।
भरतू ने बड़बड़ाते हुए किताब उठा ली और उलट पलट कर देखने लगा। भरतू बड़बड़ करते हुए किताब उठा लिया और उसको किताब को उलट कर पलट कर देखने लगा। हर रोज ऐसा ही होता है, कोई ना कोई बच्चा कुछ ना कुछ भूल जाता है। रुमाल, पानी की बोतल या फिर किसी की कैप रह जाती है। तो भरतू किताब उठाता है और बड़बड़ाते हुए बोलता है, ये तो रोज का हो गया है, कोई ना कोई बच्चा अपना कुछ ना कुछ यहाँ पर भूल ही जाता है। कोई अपना रुमाल भूल जाता है तो कोई अपनी पानी की बोतल भूल जाता है या किसी की कैप रह जाती है। वो गुस्से में बड़बड़ा रहा था। कौन? भरतू। आगे देखो बच्चों, वह जब भी किसी किताब को हाथ में उठाता है तो मन में एक चिढ़ होती है अपने लिए, आखिर वह अनपढ़ क्यों रह गया। जब भरतू कोई भी किताब को उठाता है ना बच्चों, तो उसको बहुत गुस्सा आता है, चिढ़ होती है। किसके लिए? अपने लिए, कि आखिर वो अनपढ़ क्यों रह गया, क्यों उसने पढ़ाई लिखाई नहीं की। अगर पढ़ लिख जाता तो आज रिक्शा खींचने की जगह कोई ढंग का काम करता। जो ये जो भरतू है, जब भी वो कोई कॉपी या कोई पुस्तक उठाता है ना बच्चों, तो उसको बहुत चिढ़ मचती है। उसे लगता है काश अगर मैं पढ़ाई कर लिया होता बचपन में तो आज मैं कोई अच्छा काम करता था और मुझे रिक्शा चलाना नहीं पड़ता। लेकिन अब इस सब को याद करने से क्या फायदा। लेकिन फिर वो सोचता है, लेकिन अब ये सब बातें याद करने से कोई फायदा नहीं है, क्योंकि पढ़ाई का समय तो निकल गया है। तो बच्चों, जिस समय पे जो काम करना चाहिए हमें वो ही करना चाहिए। अभी आप लोग बच्चे हो, आपका काम है कि आप मन लगाकर पढ़ाई करो। तो बच्चों, आप लोग मन लगाकर पढ़ाई करो। आगे देखते हैं। रिक्शा को ढाबे के बाहर खड़ा करके भरतू खाना खाने बैठ गया। किताब अब भी उसके हाथ में थी। तभी आवाज सुनाई दी, क्यों भरतू, स्कूल में दाखिला ले लिया क्या? वो ढाबे में आके बैठता है और किताब वहीं पे रख देता है और खाना खाने के लिए बैठ जाता है ढाबे में। तो वहां पीछे से कोई आवाज देता है, भरतू क्या तुमने स्कूल में दाखिला ले लिया है क्या?
भरतू ने चौंक कर देखा, उसका साथी रमन हंसता हुआ किताब की ओर इशारा कर रहा था। तो भरतू चौंक जाता है, अरे भाई ये कौन है जो मुझे बोल रहा है? तो देखता है तो क्या देखता है कि उसका दोस्त है, उसका जो साथी है रमन, वो हंसता हुआ किताब की ओर इशारा कर रहा था। भरतू लज्जा गया। तो भरतू को शर्म आने गई, लज्जा मतलब शर्म आ गई। बोला, अरे जब पढ़ने की उम्र थी तब नहीं पढ़ा। जब उसने बोला कि तुम क्या स्कूल में एडमिशन ले रहे हो, तो जो भरतू था वो शर्मा गया। वो क्या बोलता है, अरे जब पढ़ने की उम्र थी तब नहीं पढ़ा, नहीं पढ़ सका, तो अब क्या पढ़ूंगा। भरतू क्या बोलता है, जब मेरी पढ़ने की उम्र थी तब तो मैं नहीं पढ़ा, अब मैं क्या पढ़ सकूंगा। फिर उसने बताया कि कोई बच्चा उसकी रिक्शा गाड़ी में किताब भूल गया है। फिर भरतू अपने दोस्त को बताता है कि कोई बच्चा उसकी रिक्शा गाड़ी में अपना किताब भूल गया है। भरतू, रमन तथा और चार लोग एक किराए के कमरे में रहते हैं। सभी अपने अपने गांव से रोजगार की तलाश में शहर आए हैं। सभी के परिवार गांव में हैं। वे उनको पैसे भेजते रहते हैं। रमन साक्षर है। भीम ऐप से वह सबके पैसे भेज दिया करता है। बीच बीच में कुछ दिनों के लिए घर वालों से मिलने गांव जाते हैं। भरतू स्कूल के बच्चों को लाता ले जाता है। उसके साथी सवारी ढोते हैं। वे लोग भरतू की रिक्शा को चिड़िया खाना कहते हैं। कौन? भरतू के दोस्त लोग। पर भरतू ने उसका नाम रखा है गुलदस्ता। लेकिन भरतू ने उसका नाम क्या रखा है? गुलदस्ता। उसके दोस्त लोग भरतू के रिक्शा को क्या बोलते थे? चिड़िया खाना। लेकिन भरतू ने अपने रिक्शे का नाम रखा था गुलदस्ता। जब बच्चों को लेकर रिक्शा चलाता है तो उसे सचमुच बहुत अच्छा लगता है। रह रहकर अपने गांव घर की याद आती है। कभी कभी लगता है जैसे उसका बेटा नन्हा भी दूसरे बच्चों के साथ बैठा स्कूल जा रहा है। भरतू सब बच्चों के चेहरे पहचानता है, पर उसे याद नहीं आ रहा है कि किताब किस बच्चे की थी। जो भरतू है उसके रिक्शे में जितने बच्चे जाते हैं वो सबको पहचानता है, लेकिन उसको याद नहीं आ रहा है कि ये किताब किसकी थी।
वैसे किताब पर नाम लिखा था, नाम लिखा था पर भरतू को, जो भरतू को किताब मिली थी ना बच्चों, उस पे नाम लिखा था, लेकिन भरतू को तो पढ़ना ही नहीं आता है। चलो आगे देखते हैं। पढ़ना कहाँ आता है, लेकिन भरतू को तो पढ़ना ही नहीं आता है। उस रात उस रात भरतू ने सपने में देखा जैसे वह मैदान में बैठा है और उसके सामने एक लंबी चौड़ी किताब खुली पड़ी है। भरतू रात को क्या सपना देखता है? वो देखता है कि वो मैदान में बैठा हुआ है और उसके सामने ना एक लंबी सी किताब, लंबी और चौड़ी किताब खुली पड़ी है। तभी एक आवाज कानों में आती है, लाओ मेरी किताब। फिर भरतू की नींद टूट गई। फिर भरतू को एक आवाज सुनाई देती है, लाओ मेरी किताब। और ये आवाज सुनते ही भरतू की नींद टूट जाती है। जाग कर वह बहुत देर तक सपने के बारे में सोचता रहा। और जब वो जग जाता है नींद से तो वो बहुत देर तक अपने सपने के बारे में सोचता रहता है। आगे देखते हैं बच्चों। सुबह अपनी रिक्शा बाहर निकाली और बारी बारी से बच्चों को लेने लगा। फिर वो सुबह उठता है, अपनी रिक्शा निकालता है और बारी बारी से सभी बच्चों को लेने लगता है। तभी रमेश नामक बच्चे ने कहा, मेरी किताब। एक बच्चा था, उसका नाम रमेश था। वो बोलता है, मेरी किताब। वह कुछ परेशान दिख रहा था। रमेश की माँ सरिता ने सरिता ने भी कहा, भरतू जरा ध्यान से देखना, रमेश की किताब नहीं मिल रही है। जैसे वो रिक्शा लेके बच्चों को लाने जाता है ना, तो एक बच्चा बोलता है, मेरी किताब। और वो परेशान भी लग रहा था बच्चा। क्यों नहीं परेशान लगेगा, क्योंकि उसकी तो किताब खो गई थी। तो उसकी जो बच्चा था ना, वो रमेश था। तो रमेश की माँ सरिता, उसकी रमेश की मम्मी भी बोलती है, भरतू जरा ध्यान से देखना, रमेश की किताब नहीं मिल रही है। भरतू ने किताब उनकी ओर बढ़ा दी। तभी रमेश ने कहा, तुमने मेरी मेरी किताब फाड़ी तो नहीं? भरतू जब वो पूछता है ना रमेश की मम्मी कि आपको किताब मिली क्या, जरा आप ध्यान से देखना, तो भरतू क्या करता है, वो किताब उनकी ओर बढ़ा देता है। किसकी ओर? रमेश की ओर। तभी रमेश क्या बोलता है, सुनो बच्चों। रमेश ने कहा, तुमने मेरी किताब फाड़ी तो नहीं? रमेश भरतू को बोलता है कि तुमने मेरी किताब फाड़ी तो नहीं? किताब फाड़ना बुरी बात है। और रमेश बोलता है भरतू को, क्या तुमने मेरी किताब फाड़ तो नहीं दी? और किताब फाड़ना बुरी बात है।
सुनकर भरतू हंस पड़ा। रमेश की बातें सुनकर भरतू हंसने लगा। उसने कहा, नहीं भैया, मैंने तुम्हारी किताब खूब ध्यान से रखी थी, एकदम ठीक है, देख लो। फिर भरतू क्या बोलता है, नहीं भैया, मैंने तुम्हारी किताब को बहुत ध्यान से रखा था संभाल कर, वो एकदम ठीक है, देख लो तुम। आगे देखो बच्चों, अब रमेश की मम्मी बोलती है, रमेश की माँ सरिता देवी भी हंस पड़ी। ये सब सुनकर रमेश की जो मम्मी है सरिता, वो भी हंसने लगी। उन्होंने कहा, भरतू, जो बात मैं इसे समझाती हूँ वही इसने तुमसे कह दी, बुरा ना मानना। रमेश की मम्मी सरिता क्या बोलती है कि भरतू, जो बात मैं रमेश को समझाती थी आज उसने वही बात तुमको कह दी है, तुम बुरा मत मानना। सारा दिन भरतू उसी किताब के बारे में सोचता रहा। दोपहर में रमेश को उसके घर के बाहर छोड़ते हुए भरतू ने कहा, क्यों भैया, जो तुम पढ़ते हो मुझे भी पढ़ा दो। मैं क्या टीचर हूँ जो तुम्हें पढ़ाऊं? रमेश बोला। सारा दिन हो जाता है जब भरतू उसी किताब के बारे में सोचते रहता है और फिर जब दोपहर में वो बच्चों को लेने जाता है रमेश को, रमेश को जब वो उसके घर के बाहर छोड़ता है, कौन? भरतू। तो भरतू देखो रमेश से क्या पूछता है। भरतू रमेश को बोलता है, क्यों भैया, जो तुम पढ़ते हो वो मुझे भी पढ़ा दो। तो फिर रमेश क्या बोलता है, क्या मैं तुम्हारा टीचर हूँ क्या जो तुम्हें पढ़ाऊं? रमेश बोला। भरतू क्या बोला रमेश को कि आप जो पढ़ते हो भैया वो मुझे भी पढ़ा दो। तो रमेश क्या बोलता है, क्या मैं टीचर हूँ जो मैं तुम्हें पढ़ाऊं? आगे, मेरे टीचर बन जाओ ना रमेश भैया। फिर भरतू बोलता है कि रमेश भैया तुम मेरे टीचर बन जाओ, जो फीस मांगोगे दूंगा। भरतू ने हंसकर कहा। तो फिर भरतू क्या बोलता है रमेश को कि भैया तुम मेरे टीचर बन जाओ और तुम जो फीस बोलोगे वो मैं तुमको दे दूंगा। भरतू ने हंसकर बोला, किसको? रमेश को। ठीक है, कल पढ़ाऊंगा। क्या पढ़ाओगे? फिर रमेश क्या बोलता है, ठीक है कल पढ़ाऊंगा। क्या पढ़, फिर भरतू बोलता है क्या पढ़ाओगे? ए बी पढ़ाऊंगा। भरतू पूछता है क्या पढ़ाओगे? तो रमेश क्या बोलता है, ए बी पढ़ाऊंगा। कहकर रमेश माँ के साथ घर में चला गया। भरतू पूछता है ना कि कल क्या पढ़ाओगे? तो रमेश बोलता है ए बी पढ़ाऊंगा। और ये बोलकर अपनी मम्मी के साथ अपने घर में चला जाता है। भरतू भरतू मुस्कुराया तो सरिता देवी भी हंस पड़ी। फिर भरतू रमेश की बात को सुनकर मुस्कुराने लगता है। तो उसकी मम्मी, रमेश की मम्मी सरिता भी हंसने लगती है। चलो आगे देखते हैं बच्चों। अगले दिन रमेश ने भरतू से कहा, भरतू भैया, आज मैं तुम्हारे लिए ए और बी लाया हूँ। और उसने बस्ते से निकालकर एक सेब और गेंद भरतू के हाथ में थमा दी। जब दूसरे दिन रमेश को लेने के लिए भरतू जाता है ना स्कूल में, उसके घर पे, तो भरतू क्या बोलता है? रमेश देखो बोलता है, रमेश अभी भरतू से बोलेगा, भरतू भैया आज मैं तुम्हारे लिए ए और बी लाया हूँ। कौन बोल रहा है? रमेश। रमेश भरतू को बोल रहा है कि भरतू भैया आज मैं तुम्हारे लिए ए और बी लाया हूँ। और उसने अपने बस्ते से निकालकर एक सेब और एक गेंद भरतू के हाथ में थमा दी। और रमेश अपने बैग में से एक सेब और एक गेंद निकालकर भरतू के हाथ में दे देता है। भरतू कुछ पूछता इससे पहले रमेश ने कहा, देखो ए से एप्पल, बी से बॉल। भरतू अभी कुछ पूछने ही वाला था, लेकिन रमेश पहले ही बोल देता है कि देखो ए से एप्पल, बी से बॉल। उसने एप्पल और गेंद का चित्र दिया था ना, गेंद को हम बॉल बोलते हैं बेटा इंग्लिश में। तो बोलता है देखो ए से एप्पल होता है और बी से बॉल होता है। किसने बताया ये? रमेश ने भरतू को। आगे देखते हैं अब भरतू क्या बोल रहा है। भरतू ने कहा, रमेश भैया क्या रोज ऐसे ही पढ़ाओगे? भरतू बोलता है कि रमेश भैया आप ऐसे ही मुझे रोज पढ़ाओगे? रमेश ने कहा हाँ। तो फिर रमेश भी बोलता है, हाँ मैं रोज आपको ऐसे ही पढ़ाऊंगा। और माँ के साथ घर में दौड़ गया और फिर अपनी मम्मी के साथ अपने घर में चला गया। भरतू सेब और गेंद को हाथ में लिए खड़ा रह गया। उसने सोचा कल दोनों चीजें वापस कर देगा। भरतू सेब और गेंद दोनों को अपने हाथ में लिए हुए खड़ा था और फिर सोचता है कि ठीक है, कल मैं ये दोनों चीजें उसे वापस कर दूंगा रमेश को। उस दिन देर तक ए और बी से खेलते रहे भरतू और उसके साथी। उनके बीच देर तक गेंद और सेब इधर से उधर उछलते रहे।
और फिर भरतू अपने घर में जाता है तो भरतू और उसके दोस्त ए और बी से बहुत खेलते हैं। उन लोगों के बीच में बहुत देर तक गेंद और सेब इधर से उधर उछलते रहे, वो लोग एक दूसरे को देते रहे। कमरे में हंसी गूंजती रही और कमरे में बैठे सभी लोग हंस रहे थे। शायद इससे पहले ये लोग इतना कभी नहीं हंसे थे। भरतू के साथी पूछते रहे, भरतू कल अपने मास्टर जी से क्या पढ़ेगा? वो लोग जब भरतू ने ए और बी दिखाया बच्चों को एप्पल और गेंद, तो उसके सारे दोस्त लोग ना गेंद को एक दूसरे के पास फेंकते रहे, उछालते रहे और जोर जोर से हंसने लगे। और वो भरतू से पूछते हैं कि भरतू कल अपने मास्टर जी से क्या पढ़ोगे? कल आपके मास्टर जी आपको क्या पढ़ाएंगे? आगे देखो, अगले सुबह रमेश के घर के बाहर पहुंचकर भरतू ने रिक्शा की घंटी बजाई। फिर दूसरे दिन सवेरे रमेश के घर जाता है भरतू, उसको लेने, रमेश को लेने के लिए उसके घर पर जाता है और अपनी रिक्शा की घंटी बजाता है। जब रमेश का घर आ जाता है तो भरतू क्या करता है, अपने रिक्शे से घंटी बजाता है। बच्चों रिक्शे में घंटी लगी रहती, भोपू लगा रहता है ना, हम उसको बजाते हैं तो जो बच्चे रहते हैं वो फटाफट आते रहे, हाँ हमारे रिक्शा वाले अंकल आ गए हैं। तो वैसे भरतू भी करता है, वो रमेश के घर के पास पहुंचता है तो अपना घंटी बजाने लगता है, भोपू बजाने लगता है। कुछ देर तक कोई जवाब नहीं मिला। फिर रमेश की माँ सरिता देवी बाहर निकल कर आई। उन्होंने कहा, रमेश आज स्कूल नहीं जाएगा, उसे रात से बुखार आ रहा है। जब थोड़ा देर हो जाता है, कोई जवाब नहीं आता है, तो फिर रमेश की माँ फटाक से बाहर आती है और वो भरतू से कहती है कि भरतू आज रमेश स्कूल नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि रमेश को कल रात से ही बुखार आ रहा है। सुनकर भरतू को एक झटका सा लगा। उस जब रमेश की मम्मी सरिता ने बताया ना कि भरतू को कल रात, ये रमेश को कल रात से बुखार आ रहा है, रमेश की मम्मी भरतू से बताती है कि कल रात से रमेश को बुखार आ रहा है, इसलिए वो स्कूल नहीं जाएगा। और भरतू जैसे ये बात सुनता है उसको एक झटका सा लगता है। वह बाकी बच्चों को स्कूल पहुंचाने चला गया और फिर क्या करता है, वो बाकी जो बच्चे हैं उनको स्कूल पहुंचाने के लिए चला जाता है। उस दोपहर वह गुमसुम रहा, ठीक से खाना भी नहीं खाया भरतू ने। रमन बार बार पूछता रहा, भरतू क्या बात है? पर भरतू ने कुछ नहीं कहा।
जब रमेश स्कूल नहीं जाता है तो भरतू क्या करता है? बाकी बच्चों को लेकर स्कूल छोड़कर आता है। और उस दिन ना भरतू एकदम गुमसुम सा, उदास सा बैठा रहा। उसने ठीक से खाना भी नहीं खाया। कौन? भरतू। तो उसका भरतू का जो दोस्त है रमन, वो बार बार उससे पूछता था, भरतू क्या हुआ, क्या बात है? पर भरतू ने किसी से कुछ भी नहीं कहा कि क्या बात है। आगे देखते हैं बच्चों। इसके बाद वाली सुबह को रमेश के दरवाजे पर पहुंचकर उसने घंटी बजाई तो रमेश की माँ बाहर आई। भरतू, रमेश की तबीयत आज भी ठीक नहीं है, शायद एक दो दिन वह स्कूल ना जा सकेगा। फिर दूसरे दिन वो फिर से जाता है रमेश के घर पर और उसके घर पे जाकर घंटी बजाता है। तो रमेश की मम्मी बाहर आती है, बोलती है, भरतू, रमेश की तबीयत ठीक नहीं है, शायद एक दो दिन वो स्कूल नहीं जा सकेगा। भरतू के हाथ में ए और बी यानी सेब और गेंद थे। उसने सरिता देवी से कहा, ये दोनों मेरे मास्टर जी को दे देना मैडम जी, अब तो मुझे पढ़ाएँगे नहीं। भरतू के हाथ में क्या था? ए और बी, सेब और गेंद थे। वो दोनों को रमेश की मम्मी सरिता को दे देता है और कहता है, ये दोनों मेरे मास्टर जी को दे देना मैडम जी, अब तो मुझे पढ़ाएँगे नहीं। सरिता देवी आश्चर्य से मुरझाए सेब और गेंद को देखती रही। जो रमेश की मम्मी है सरिता, वो आश्चर्य से मुरझाए हुए सेब और गेंद को देखती रही। फिर भरतू ने उन्हें सब बताया तो उनके चेहरे पर फीकी मुस्कान आ गई। फिर भरतू ने उन्हें सब सच सच बता दिया तो उनके चेहरे पर मुस्कान आ गई। लेकिन भरतू ह, लेकिन भरतू हंस ना सका। लेकिन भरतू नहीं हंसता है। उसने स्कूल वाली रिक्शा आगे बढ़ा दी। उस दोपहर भरतू ढाबे पर नहीं आया। वह रमेश के घर के बाहर जा खड़ा हुआ। आसपास कोई ना था। वह कुछ देर तक धूप में खड़ा रहा। फिर झिझकते हुए दरवाजे पर लगी घंटी बजा दी। कुछ पल ऐसे ही बीत गए। उसे दोबारा घंटी बजाना ठीक न लगा। ना जाने रमेश की माँ क्या सोच सोचने लगे। उसका मन रमेश से मिलना चाहता था, पर संकोच भी था। वह वापस मुड़ने लगा। तभी दरवाजा जरा सा खोलकर सरिता देवी ने बाहर झांका। भरतू को देखकर वह चौंक पड़ी। उन्होंने कहा, भरतू, तुम इस समय कैसे, क्या चाहिए?
जब दोपहर होता है ना बच्चों तो भरतू हमेशा ढाबे पे खाना खाने के लिए जाता है, लेकिन उस दिन भरतू खाना खाने के लिए ढाबे पर नहीं गया। वो क्या करता है, डायरेक्ट रमेश के घर के पास जाता है। वो यहाँ वहाँ देखता है, थोड़ी देर धूप में भी खड़ा रहता है और फिर वो क्या करता है, धीरे से जाकर दरवाजे पर जो घंटी लगी रहती है ना बेल, उसको बजाता है। और थोड़ी देर तक ऐसे ही खड़ा रखता है, लेकिन वो दोबारा घंटी नहीं बजाया। उसको लग झिझक लग रही थी, अरे मैं दोबारा घंटी कैसे बजाऊं। और रमेश की माँ पता नहीं क्या सोचे, उनको ऐसा ना लगे कि भाई ये भरतू क्यों घड़ी घड़ी घंटी बजा रहा है। उसका मन जो भरतू था उसका मन तो रमेश से मिलने का कर रहा था कि मुझे रमेश से मिलना है, पर वो संकोच में भी था कि वह वापस, उसे संकोच आ रहा था अभी मैं दोबारा घंटी कैसे बजाऊं, क्योंकि उसने पहली बार घंटी बजाई, किसी ने खोला नहीं। फिर वो वापस आने के लिए मुड़ने लगा, तभी दरवाजा थोड़ा सा खोलकर सरिता देवी देखती है। सरिता देवी दरवाजा खोलकर थोड़ा सा देखती है तो उसको भरतू दिखाई देता है। भरतू को देख के वो थोड़ा चौंक जाती है, अरे भरतू क्यों आया? फिर वो भरतू से पूछती है, भरतू तुम यहाँ पर कैसे, क्या चाहिए तुम्हें, कुछ चाहिए क्या भरतू? अब भरतू क्या बोलता है हम वो सुनेंगे बच्चों। भरतू सकपका गया, हकलाता सा बोला, जी मैंने सोचा अपने मास्टर जी को देख लूं, उनकी तबीयत कैसी है। जब रमेश की मम्मी पूछती है कि भरतू तुम इस समय यहाँ पर कैसे, तुमको क्या चाहिए? तो भरतू एकदम सकपका जाता है और बोलता है, मैंने सोचा मैं अपने मास्टर जी को देख लूं, उनकी तबीयत कैसी है ये पूछ लूं। मास्टर जी शब्द पर सरिता देवी हंसने पड़ी। भरतू जो मास्टर जी बोल रहा था ना, उस शब्द पर सरिता देवी हंसने लगी। उन्होंने कहा, भरतू तुम्हारे मास्टर जी की तबीयत अब ठीक है, आओ अंदर आ जाओ, धूप में क्यों खड़े हो? भरतू बोलता है ना, मैं सोचा कि अपने मास्टर जी की तबीयत पूछ लूं, इसलिए मैं आया हूँ। तो रमेश की मम्मी बोलती है कि भरतू जी तुम्हारे मास्टर जी की तबीयत अब ठीक है, तुम अंदर आ जाओ, धूप में क्यों खड़े हो? और फिर वो भरतू को अंदर ले लेती हैं। यह कहकर उन्होंने दरवाजा पूरा खोल दिया। भरतू को लग, लग रहा था इस समय आना शायद ठीक नहीं रहा, पर अब वापस नहीं लौटा जा सकता था। वह झिझकती कदमों से अंदर घुस गया। आओ भरतू यहाँ आओ, कहते हुए सरिता देवी ने एक कमरे में आने का इशारा किया।
फिर उसकी मम्मी भरतू को अंदर आने के लिए बोलती है। अब भरतू क्या बोलता है सुनो। भरतू ने कहा, मैडम जी, अब आपने बता दिया है, बता दिया है ना कि मास्टर जी ठीक हैं, बस अब जाता हूँ, आप तकलीफ ना करें। भरतू क्या बोलता है, मैडम जी आपने बता दिया कि मास्टर जी ठीक है, बस अब मैं जाता हूँ, आप कोई तकलीफ मत करो। नहीं नहीं, तक, तकलीफ कैसी, तुम अपने मास्टर जी से मिलने आए हो तो क्या बिना मिले चले जाओगे? आ जाओ, इतना घबरा क्यों रहे हो? रमेश की मम्मी बोलती है, अरे नहीं, तकलीफ की कोई बात नहीं है, आप अंदर आ जाओ, आप अपने मास्टर जी से मिलने आए हो तो बिना मास्टर जी को मिले आप कैसे जा रहे हो? आ जाओ, अंदर आ जाओ, घबराओ मत। ये कौन बोलता है? रमेश की मम्मी बोलती है, सरिता। आगे, कैसे हो मास्टर जी? कहते कहते भरतू हंस पड़ा। फिर भरतू रमेश को देखता है और बोलता है, कैसे हो मास्टर जी? और बोलते बोलते भरतू हंसने लगा। उसने देखा सेब और गेंद पलक पर, पलंग पर रमेश के पास रखे थे। मैं ठीक हूँ, रमेश ने कहा। फिर बोला, तुमने ए बी माँ को लौटा दिए, ऐसे कैसे पढ़ेंगे, पढ़ोगे? लो ले जाओ और ध्यान से याद करो, तभी तो आगे पढ़ाऊंगा तुम्हें। फिर रमेश क्या बोलता है? रमेश बोलता है, तुमने ए बी माँ को लौटा दिया तो तुम कैसे पढ़ाई करोगे? ये लो, ए बी को ले जाओ और ध्यान से याद करो, तभी तो मैं तुम्हें आगे पढ़ाऊंगा। भरतू खड़े क्यों हो, बैठ जाओ, सरिता देवी ने कहा। सरिता बोलती है कि भरतू आप खड़े क्यों हो, बैठ जाओ। उनके हाथ में पानी का गिलास और प्लेट में कुछ नाश्ता था। सरिता देवी भरतू के लिए पानी और कुछ नाश्ता लेकर आई थी। भरतू जमीन पर ही बैठ गया। सरिता ने कहा, वहां जमीन पर नहीं, कुर्सी पर आराम से बैठो। जब सरिता बोलती है ना कि बैठ जाओ तो भरतू क्या करता है, वो जमीन पर बैठ जाता है। तो सरिता बोलती है कि जमीन पर मत बैठो, आराम से कुर्सी पर बैठ जाओ। जी मैं यहीं ठीक हूँ, भरतू ने कहा। भरतू बोलता है, नहीं नहीं, मैं यहाँ पर ठीक हूँ, और उठ खड़ा हुआ। उसने कुछ खाया नहीं। मास्टर जी जल्दी ठीक हो जाओ, फिर आगे पढ़ाना, कहकर सेब और गेंद रमेश के हाथ से ले ली। भरतू रमेश को बोलता है कि मास्टर जी जल्दी से ठीक हो जाओ और फिर मुझे आगे पढ़ाना। और ये बोलते हुए भरतू रमेश के हाथों से सेब और गेंद ले लेता है और बाहर निकल आया और बाहर चला आता है।
रमेश की तबीयत ठीक देखकर उसका मन खुश हो गया था। एक बार मन में आया था कि हौले से रमेश का सिर सहला दे, पर हिम्मत ना हुई। बाहर निकलते हुए सरिता देवी की आवाज़ सुनाई दी, भरतू, कल रमेश को लेने आ जाना, अब इसकी तबीयत ठीक है। रमेश की तबीयत ठीक है, ये जब उसको पता चलता है तो उसका मन बहुत खुश हो जाता है और वो चाहता है था कि मैं रमेश के सर पर हाथ रखूं, उसका सर सहलाऊं, लेकिन उसकी हिम्मत नहीं हुई भरतू की और वो बाहर आ गया। जब वो बाहर आने लगा तो सरिता ज़ोर से आवाज़ देकर कहने लगी कि भरतू, कल से रमेश को लेने आ जाना, रमेश की तबीयत अब ठीक है और कल से रमेश स्कूल जाएगा। अगली सुबह रमेश माँ के साथ घर माँ के साथ घर से बाहर खड़ा मिला। भरतू ने नजरें मिलते ही रमेश और उसकी माँ मुस्कुरा दिए। भरतू भी हंस दिया। दोपहर को रमेश को घर छोड़ने आया तो सरिता देवी ने कहा, भरतू, शाम को पाँच बजे आना, आ सकोगे? बहुत काम तो नहीं रहता? जी आ जाऊँगा, भरतू ने कहा और ढाबे पर जा बैठा। मन प्रसन्न था। रमन ने पुकारा, क्यों भरतू, पढ़ाई कैसे चल रही है? बहुत बढ़िया, भरतू ने कहा और हंस दिया। भरतू पाँच बजे रमेश के घर के बाहर पहुँच गया। कुछ देर बिना घंटी बजाए सोच में डूबा खड़ा रहा। मन में कुछ डर था, ना जाने रमेश की माँ ने क्यों बुलाया है। और भरतू शाम को फिर चार पाँच बजे रमेश के घर के बाहर पहुँच गया, लेकिन वो घंटी नहीं बजाता है। वो सोच रहा था, पता नहीं क्यों आज मुझे रमेश की माँ ने बुलाया है। कुछ देर बाद उसने घंटी बजा दी। फिर थोड़ी देर के बाद में भरतू ने भरतू ने घंटी को बजा दिया। दरवाज़ा रमेश ने खोला, उसे देखते ही हंस पड़ा, बोला, आओ भरतू आओ, अंदर चलो। कहकर रमेश ने भरतू का हाथ पकड़ लिया और उसी कमरे में ले गया। फिर दरवाजे की घंटी बजाता है, रमेश बाहर आता है और वो भरतू का हाथ पकड़कर उसे अंदर की ओर ले जाता है। बोलता है, आओ। कहाँ ले जाता है? उसी कमरे में जहाँ पर पहले गए उसकी मम्मी लेके गई थी। सरिता देवी कुर्सी पर बैठी थी। जो रमेश की मम्मी है वो कुर्सी पर बैठी हुई थी। उन्होंने कहा, भरतू यहाँ बैठो, रमेश बता रहा था तुम पढ़ना चाहते हो।
रमेश की मम्मी पूछ, पूछ रही है भरतू से कि भरतू, रमेश मुझे बता रहा था कि तुम पढ़ना चाहते हो, अगर ऐसा है तो बहुत अच्छी बात है। भरतू भरतू लजा गया, बोला, मैडम जी यह तो मैंने यूं ही मजाक में कह दिया था, भला अब क्या पढ़ूंगा मैं। हाँ, गांव के स्कूल में मेरा बेटा नन्हा जरूर पढ़ता है। भरतू बोलता है, पहले स, जो रमेश की मम्मी है सरिता, वो बोलती है, भरतू रमेश बोल रहा था कि तुम पढ़ना चाहते हो, ये तो बहुत अच्छी बात है अगर तुम पढ़ना चाहते हो। तो भरतू बोलता, भरतू को थोड़ी शर्म आ गई, बोलता है मैडम जी ये ये मैंने तो ऐसे ही मजाक में बोला था, अब मैं क्या पढ़ूंगा। हाँ, लेकिन गांव में जो मेरा बेटा है ना नन्हा, वो स्कूल में जाकर पढ़ाई करता है। भरतू, तुम्हारे घर में कौन कौन है? सरिता देवी ने पूछा। फिर सरिता पूछती है कि भरतू तुम्हारे घर में कौन कौन रहता है, कौन कौन है? भरतू उन्हें अपने गांव घर की बातें बताने लगा, ना जाने क्या क्या बता गया। फिर एकाएक रुक गया, बोला, माफ करना मैडम जी, मैं तो यूं ही कह रहा था। वो जब उसकी मम्मी ने पूछा ना भरतू से कि तुम्हारे घर में कौन कौन है, तो भरतू उन्हें अपने सारे गांव घर की बातें बताने लगा और बात बात में वो बहुत कुछ बता दिया। फिर उसको एक अचानक याद आता है, अरे मैं क्या बोल रहा हूँ। फिर वो भरत ये रमेश की मम्मी को बोलता है, मैडम जी माफ करना, मैं तो यूं ही कह रहा मैं तो यूं ही कह रहा था, भला ये भी कोई बताने की बात है। अरे नहीं नहीं, मुझे तो तुम्हारी बातें सुनकर बहुत अच्छा लगा। और बताओ, असल में मैं तो कभी गांव गई नहीं, वहाँ लोग कैसे रहते हैं, क्या करते हैं, केवल किताबों में पता चलता है या फिल्मों से। तो भरतू की मम्मी बोलती है, नहीं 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 रुको, तुमने जो बताया ना वो मुझे बहुत अच्छा लगा। हम लोग तो कभी गांव गए ही नहीं हैं, गांव के बारे में तो हमें कुछ भी नहीं पता, सिर्फ हम लोग किताबों में गांव के बारे में क्या जो लिखा रहता है वो पढ़े हैं, या हम लोग फिल्मों में गांव कैसा होता है बस वो देखा है, और हमें तो गांव के बारे में कुछ पता पता ही नहीं है। तुम जो बता रहे हो वो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। भरतू उठने को हुआ पर सरिता देवी ने रोक लिया। भरतू उठने लगा, लेकिन रमेश की मम्मी सरिता देवी ने उसे रोक लिया। बोली, मैंने जिस बात के लिए बुलाया था वह तो अभी कही ही नहीं, तुम पढ़ना चाहते हो, सुनकर मुझे अच्छा लगा। जब वो उठने लगा तो सरिता देवी भरतू को रोक देती है और बोलती है कि तुम जिस काम के लिए यहाँ आए हो वो तो मैंने तुमसे पूछा ही नहीं, तुम पढ़ना चाहते हो, ये मुझे रमेश ने बताया और ये सुनकर मुझे बहुत अच्छा लगा। रमेश के पापा को भी पसंद आई ये बात। और तुम्हारी जो पढ़ने की बात है, ये रमेश के पापा को भी बहुत पसंद आई है। मैडम जी, वह तो मैंने ऐसे ही हंसी में कह दी थी, भरतू ने संकोच से कहा। फिर भरतू संकोच में आ जाता है, वो बोलता है, मैडम जी, वो तो मैंने ऐसे ही कह दिया था। नहीं, इसमें संकोच कैसा? अगर तुम चाहो तो शाम को पाँच बजे रोज आ सकते हो, मैं पढ़ाऊंगी तुम्हें। तो रमेश की मम्मी बोलती है, इसमें संकोच की क्या बात है, अगर तुम पढ़ना चाहते हो तो भरतू तुम रोज शाम को पाँच बजे आ जाना, मैं तुम्हें पढ़ा सकती हूँ, क्योंकि पहले मैं शादी के पहले मैं पढ़ाती थी। ये कौन बोलता है? रमेश की मम्मी जो सरिता है, वो भरतू को बोलती है कि भरतू, अगर तुम पढ़ना चाहते हो तो मैं तुम्हें जरूर पढ़ाऊंगी। शादी से पहले मैं बच्चों को पढ़ाया करती थी, अब भी मन करता है ऐसा कोई काम करने का। फिर रमेश की मम्मी सरिता बोलती है कि शादी से पहले भी मैं बच्चों को पढ़ाया करती थी, अब भी मेरा मन करता है कि मैं ऐसा काम करूं पढ़ाने का। पर भरतू तो बड़ा है माँ, रमेश ने कहा। रमेश क्या बोलता है, माँ लेकिन ये जो भरतू है ये तो बड़ा है, पहले बच्चों को पढ़ाती थी तो अब बड़ों को पढ़ाऊंगी, भरतू से ही शुरू होगा या मेरा स्कूल। फिर रमेश की मम्मी बोलती है कि पहले मैं बच्चों को पढ़ाती थी, अब मैं बड़ों को पढ़ाऊंगी और भरतू से ही मेरा स्कूल शुरू होगा। तो क्या मुझे आप सचमुच पढ़ाएंगी? तो भरतू बोलता है कि क्या आप मुझे सचमुच पढ़ाएंगी? भरतू ने पूछा। भरतू रमेश की मम्मी से पूछता है, क्या आप मुझे सचमुच का पढ़ाएंगी? उसे अपने कानों पर विश्वास नहीं हो रहा था। भरतू को अपने कानों पे विश्वास नहीं हो रहा था और वो पूछता है, क्या आप मुझे सचमुच पढ़ाएंगी? हाँ भरतू, मैं सच कह रही हूँ। रमेश की मम्मी बोलती है कि हाँ भरतू, मैं सच कह रही हूँ। जिस दिन मुझे कोई काम नहीं होगा तो मैं तुम्हें बता दूंगी। रमेश की मम्मी बोल रही है कि हाँ भरतू, मैं सच कह रही हूँ, जिस दिन मुझे कोई काम नहीं होगा मैं तुम्हें बता दूंगी। जब तुम रमेश को छोड़ने आओगे उस दिन तुम पढ़ने आ जाना। रमेश की मम्मी बोल रही है कि जिस दिन मुझे काम नहीं होगा मैं तुम्हें बता दूंगी। जब तुम रमेश को छोड़ने आओगे उस दिन मैं तुम्हें पढ़ा दूंगी, तुम पढ़ने के लिए आ जाना।
बाहर निकलने से पहले रमेश के सिर पर हाथ रखने से खुद को नहीं रोक पाया भरतू। ऐसा करते समय उसकी आंखें भीग गई। फिर वो जब बाहर निकलने लगा भरतू तो वो क्या करता है? रमेश के सर पे हाथ रखता है, उसके सर को सहलाता है। ऐसा करने से वो अपने आप को नहीं रोक पाया और जब वो बाहर आ रहा था तो भरतू भरतू की आंखें भीग गई थी। बच्चों, हमारी आंखें खुशी में भी भीग जाती है। जब हम बहुत ज्यादा खुश होते हैं ना तो हमारे आंखों में आंसू आ जाते हैं। तो बच्चों, ये जो हमारा पाठ है वो यहाँ पे समाप्त हो गया है। इस पाठ के माध्यम से लेखक हमें कहना चाहते हैं कि पढ़ने की कोई उम्र नहीं होती है। जब से आप शुरू करो तभी से नया सवेरा है। तो आप सभी बच्चों से मैं रिक्वेस्ट करती हूँ कि बच्चों, ये आपका पढ़ाई का समय है। आप लोग टीवी खेल थोड़ा कम करके अपनी पढ़ाई पर ज्यादा ध्यान दो। ये फरवरी खत्म होने वाली है, मार्च के लास्ट हफ्ते से आपकी परीक्षा शुरू हो जाएगी। तो मैं आशा करती हूँ कि सभी बच्चे अपनी पढ़ाई शुरू कर देंगे। ठीक है बच्चों, तो बच्चों हमारा ये पाठ समाप्त हो गया है। अगले वीडियो में मैं इसके प्रश्नोत्तर आपको दे दूंगी। ठीक है बच्चों, तो बच्चों आज की पाठशाला यहीं पे समाप्त होती है। अगली पाठशाला में हम कल फिर मिलेंगे। अगर आप मेरे पाठशाला में नए हैं तो मेरे पाठशाला को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, कमेंट करिए और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि मेरी पाठशाला का लाभ सभी बच्चे ले सके। अगर आप मेरी पाठशाला देखते हैं और आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप मेरे पाठशाला को सब्सक्राइब कर लीजिए। जो घंटी का चित्र है उसे ऑन कर दीजिए ताकि मैं जो भी वीडियो डालूं वो सबसे पहले आपको मिले और आप सभी बच्चे अपनी पढ़ाई अच्छे से कर सको। ठीक है बच्चों, अब मैं आपसे विदा लेती हूँ। कल इसका स्वाध्याय मैं आपको दे दूंगी। ठीक है बच्चों, बाय बाय।